Hello everyone, welcome back to Proxy Gyan. मेरा नाम शबाज है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि एक नया वेरिएंट अभी इवॉल्व हुआ है इन साउथ इंडिया, जिसका नाम है N440K। एक नया COVID-19 variant है दोस्तों, अ, जो कि जिसका इन्फेक्शियस रेट है 15 गुना ज़्यादा माना जा रहा है when compare to the other, uh, variants. तो इन डिटेल हम जानकारी लेंगे कि इसका रिस्क फैक्टर क्या हो सकता है, एक्सपर्ट्स का क्या कहना है और क्यों इतना इन्फेक्शियस रेट इसका इतना ज़्यादा हुआ है, वो रीज़न भी हम जानेंगे। तो वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर है दोस्तों, आखिरी तक बने रहिए हमारे साथ। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम में आपको डायरेक्टली पूछ सकता है। तो चलिए आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा रिमाइंडर देना चाहता हूं, उसके बाद हम हमारा लेक्चर को स्टार्ट कर देंगे दोस्तों।
Hi, this is Veronica. अब आप मेरे साथ one on one Zoom session book कर सकते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम काउंसलिंग के लिए। जिस तरह आपके बहुत सवाल रहते हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए क्या ऑप्शनल लिया जाए, आंसर राइटिंग कैसे किया जाए, उसके लिए मैं आपको काउंसलिंग दूंगी आपके पर्सनल स्ट्रेंथ्स और वीकनेस पे based. So see you there only on Proxy Gyan dot com. Thank you.
तो जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, हमारे जो एक्सपर्ट एजुकेटर है वेरोनिका जी, उनके ज़रिए से आपको एग्जामिनेशन काउंसलिंग प्रोवाइड की जाएगी। आप हमारा जो वेबसाइट है W W dot Proxy Gyan dot com, वहाँ पे विजिट कीजिए, सारे डिटेल सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। अपने टाइम और रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप अपने सेशन को बुक कर सकते हैं। तो लेट्स बिगिन आवर लेक्चर। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, हमारे जो कंट्री में किस तरह से, अ, डेली coronavirus के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि सेकेंड वेव हिट कर चुका है इंडिया को। अभी एक्सपर्ट्स का मानना ये है कि अभी थर्ड वेव भी आ चुका है, राइट। तो इसके कारण जो है कई सारे लोग oxygen की कमी से लोग, अ, जो है मृत्यु पा रहे हैं, राइट। oxygen के हॉस्पिटल बेड्स की कमी की वजह से कई सारे लोग मर रहे हैं, कई सारे लोगों की डेथ्स हो रही हैं हमारे कंट्रीज़ में, राइट। और उनको हाइपोक्सिया के नाम का जो स-, अ, एक नई, अ, यू नो एक स्टेज दे वर फेसिंग, जो oxygen, अ, हमारी बॉडी के जो टिश्यूज़ हैं उनको oxygen कम मिलने की वजह से हाइपोक्सिया के वो जाना पड़ रहा है कई सारे पेशेंट्स को, राइट। तो इसके चल-, अ, चलते दौरान जो है अभी एक नया वेरिएंट का आना एक बड़ी चिंताजनक बात है दोस्तों, क्योंकि because we are now not ready for second wave and third wave. तो उसके दौरान फिर एक नया वेरिएंट आना और कई सारे चेंजेस होना इस वेरिएंट में, और एक्सपर्ट का मानना ये है कि एक 15 टाइम्स मोर देन है infectious rate when compare to the previous variants, like South Africa का वेरिएंट आया हुआ है, आपने देखा होगा, और उसके बाद ब्राज़ील का वेरिएंट आया हुआ था, उसके आपने, उसके बारे में आपने सुना होगा, राइट। तो उससे कई सारे, अ, 15 गुना ज़्यादा जो है इसको इन्फेक्शियस रेट इस तरह से इस सिचुएशन में हमारे इंडिया को हिट करना बड़ी चिंताजनक बात है। But anyhow hope for the best कि हमारे जो वैक्सीन्स हैं इस पर काम चल जाए।
तो चलिए अभी N440 जो है एक नया वेरिएंट, अ, पाया गया है in Visakhapatnam and other cities of Andhra Pradesh. Okay, तो ऑब्वियसली इसका जो ओरिजिन हुआ था वो आपको Kurnool district में हुआ था दोस्तों। पहली बार जो इसको पाया गया था, अ, Kurnool district जो Andhra Pradesh में एक सिटी है वहाँ पे इसको, अ, डिस्कवर किया गया था और 15 टाइम्स इसका मोर इन्फेक्शियस रेट है और when compare to the other variants like B one six one seven and B one six one eight. Okay, जिसे मैंने आपको अभी बता दिया। तो रीजंस क्या है, मेन मकसद क्या है, क्यों इस तरह से जो इन्फेक्शियस रेट इसका ज़्यादा बढ़ा हुआ है। देखिए साइंटिस्ट और एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड है ना वो बहुत ही शॉर्टर पीरियड है दोस्तों। जितना शॉर्टर पीरियड आपको इंक्यूबेशन रहेगा, मतलब जितना जल्दी वो इन्फेक्शन फैलाएगा बॉडी के अंदर, उतना ज़्यादा डिसीज फैलने के चांसेस है। राइट, बेसिकली, अ, एक कॉमन सेंस की बात है, जो इंक्यूबेशन पीरियड कम रहेगा तो जल्द से जल्द जो है अपने वायरसेस को डबल करना स्टार्ट कर देगा। जब कभी भी कोई बॉडी में एंटर होगा ये वायरस, जब इसका इंक्यूबेशन पीरियड कम रहेगा तो ऑब्वियसली उसका जो डबलिंग पीरियड है वो भी कम हो जाएगा। जब डबलिंग पीरियड कम हो जाएगा तो डिसीज जो, जो है रैपिडली स्प्रेड हो जाएंगे बॉडी के अंदर। ओके, सो रैपिडली वो हमारे बॉडी के सेल्स को डिस्ट्रॉय करता चले जाएगा और इसकी वजह से क्या है, कई सारे लोग हाइपोक्सिया के भी शिकार हो रहे हैं दोस्तों। देखिए हाइपोक्सिया का मतलब क्या है कि अपने बॉडी के सेल्स को oxygen की कमी होना। ओके, तो बेसिकली इनका ये, ये वेरिएंट आने की वजह से क्या हो गया, यंगर पीपल को भी ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिला है। Okay, so within a week कई सारे सीरियस कंडीशंस में लोग चले जा रहे हैं। ओके, तो जैसे इन्होंने बताया, अ, जब ये COVID-19 वायरस जो है इस तरह का वेरिएंट अगर अटैक करता है किसी बॉडी को, अ, within 3 to 4 days में सीरियस कंडीशंस में चले जा रहे हैं। कई सारे लोग मैंने देखा है न्यूज़ आर्टिकल्स में मैंने पढ़ा है कि within 2 days they are admitting into the ICU, right. तो उतनी बुरी हालत कर दे रहा है ये इंसान की या, अ, कोई भी व्यक्ति की, राइट। तो इसका क्यों हो रहा है इस तरह से, क्योंकि इसके इंक्यूबेशन पीरियड जो है बहुत ही कम है। जितना शॉर्टर इंक्यूबेशन पीरियड रहेगा उतना डिसीज आपको रैपिड मिलेगी। तो इससे एक पहलू हमने देखा। दूसरा फैक्टर क्या है दोस्तों कि इस तरह से अगर वेरिएंट अगर कोई बॉडी में इंड्यूस हो जाए तो ट्रांसमिशन पीरियड भी आपको कम हो जाएगा। ओके, मतलब क्या है, अ, ज-, कम समय में आपको ज़्यादा लोग इन्फेक्ट होना शुरू हो जाएंगे, राइट। क्योंकि 3 टू 4 पर्सन्स अगर एक व्यक्ति को भी अगर इन्फेक्ट हो जाए तो नोइंगली या अननोइंगली अगर वो दू-, दूसरे या तीसरे व्यक्ति के कांटेक्ट में आ जाएगा तो वो, वो जो तू-, अ, सेकंड और थर्ड पर्सन है उसमें भी जो है रैपिडली इस वेरिएंट को डेवलप करने की, अ, चांसेस देखे गए हैं हमारे साइंटिस्ट के द्वारा। तो इसकी वजह से जो है दो फैक्टर्स हमने देखे। पहला जो है इसका इंक्यूबेशन पीरियड कम होने की वजह से डिसीज रैपिडली, अ, अंदर बॉडी में डेवलप हो रही है, और दूसरा जो है ट्रांसमिशन पीरियड भी इसका कम हो चुका है, यानी कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं। चलिए रिस्क फैक्टर क्या है ये जान लेते हैं हम। देखिए ये वेरिएंट जो है it is not targeting any particular group दोस्तों। पहले जो 2020 में हमने देखा था सॉरी दोस्तों, 2020 में हमने जब देखा था, जब coronavirus पहली बार हम लोगों को जो इंडिया में हिट किया था, तो इनका जो, इस virus का जो टारगेट था अबोव 45 या अबोव 50 60 ईयर्स लोगों को ज़्यादातर केसेस पाए गए थे। बट कई सारे म्यूटेंट्स हुए, साउथ अफ्रीका का म्यूटेंट, ब्राज़ील का म्यूटेंट, वहाँ पे भी देखा गया है कि 45 ईयर्स लोगों या 30 ईयर्स लोगों को अफेक्ट किया जा रहा था। बट इस वेरिएंट की वजह से रिस्क फैक्टर बहुत बढ़ चुका है दोस्तों। Even the younger age people जो 20 साल के हैं, 18 साल के हैं, 25 साल के हैं या 30 35 ईयर्स, उन लोगों को भी ये virus अफेक्ट हो रहा है। ओके, तो ये क्या करता है, जब भी इस virus का बॉडी के अंदर जाता है तो जितने भी लंग के जो सेल्स हैं वहाँ पे उनको बाइंडिंग कर देता है, मतलब एकदम क्लोजली पैक कर देता है, ताकि आपकी जो सांस है वो खेलेगी नहीं सीधा। जब आपके लंग्स एक्सपैंड नहीं होंगे प्रॉपर, उसकी वजह से क्या है, आपको हाइपोक्सिया स्टेज आपको सफ़र होना पड़ रहा है, oxygen की कमी हो रही पड़ रही है, उसकी वजह से ultimately they are facing death in our many countries. तो इसकी वजह से री इन्फेक्शन होने के कई सारे चांसेस हैं। ओके, तो अभी वैक्सीनेशन का प्रोग्राम भी चल रहा है, तो दुनिया में not only in India, across world vaccination drive भी चल रहा है, बट इंडिया की अगर पर्टिकुलरली बात करें तो second drive, second phase of vaccination भी स्टार्ट हो चुका है। और इस बार गवर्नमेंट ने 18 साल के उम्र के जितने भी हैं उन लोगों से शुरुआत करते हुए 60 साल 70 साल तक वैक्सीनेशन देने का you know एक कैंपेन भी चला हुआ है और परमिशन भी दे दी गई है। ओके, पहले तो था कि 45 ईयर्स के बाद को लोगों को ही वैक्सीनेशन लेना चाहिए, बट इवन now 18 साल के बच्चे भी या उनसे बढ़ के जितने भी एज है उनको भी वैक्सीनेशन दिया जा रहा है, ताकि जो भी अभी वेरिएंट्स आ रहे हैं they are not sparing any age group. याद रख लिए, उनको कोई age group पता नहीं, कोई भी age group को वो लोग अटैक कर रहे हैं। तो बेसिकली अभी जो है प्रिकॉशंस लेना वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ओके, क्योंकि जितना प्रिकॉशंस लेंगे आप उतना इस डिसीज से आप बच सकते हैं। अभी भी हमारे पास जो भी वैक्सीनेशन चल रही है, अभी भी एक हंड्रेड परसेंट एफिकेशेंसी आई नहीं है। बेसिकली जो सीरियस सिम्टम्स है उसके जो पुराने वेरिएंट्स हैं उसको हंड्रेड परसेंट एफिकेसी प्रोवाइड कर रही है हमारी वैक्सीन, बट जो नए नए वेरिएंट्स आ रहे हैं जैसे N440 हो गया, तो इसके हिसाब से अभी कोई टेस्टिंग नहीं की गई है। अगर आपने देखा होगा रिसेंटली कोवैक्सीन जो ICMR के द्वारा एक ट्वीट आया था, मैंने उसके ऊपर एक डिटेल लेक्चर भी बनाया हुआ है, हमारे Proxy Gyan चैनल पे भी अवेलेबल है। तो उन्होंने क्या किया, जो ब्राज़ील के वेरिएंट थे, साउथ अफ्रीका के वेरिएंट थे, उसको न्यूट्रलाइज कर दिया बाय यूजिंग द कोवैक्सीन, जो वैक्सीन आज वैक्सीनेशन ड्राइव में यूज़ किया जा रहा है। तो नो नीड टू वरी अगर कोई री इन्फेक्शन हो रहा है। बट ये जो नए वेरिएंट्स आ रहे हैं अभी N440 हो गया या वेस्ट बंगाल में भी कुछ नया वेरिएंट पाया गया था, तो उसके खिलाफ अभी रिपोर्ट्स आना बाकी है। क्या या ये जो वैक्सीन है इसको न्यूट्रलाइज कर पाएंगे? तो तब तक जो है हमारा मकसद यही है कि आप मास्क को वेयर कीजिए, राइट, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन कीजिए। मैं हर वीडियो में हर बार यही कहता हूँ, और प्रॉपर हाइजीन हैबिट्स को मेंटेन किया जाए दोस्तों। क्योंकि आज अगर आपने देखा होगा कई सारे न्यूज़ चैनल्स में जब रिपोर्टर्स लोगों के पास जाकर पूछते हैं तो कई लोग बेवकूफ़ी का एक आंसर दे देते हैं कि coronavirus कुछ है ही नहीं। ओके, coronavirus के नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, ये गवर्नमेंट का कुछ एजेंडा है, इस तरह से लोग यू नो इंजाम लगाते हैं। लाइक तब तक अपने करीब लोग को कुछ नहीं हो जाता तब तक पता नहीं चलेगा कि coronavirus है या नहीं। तो इन चीज़ों से रोकने के लिए आई रिक्वेस्ट यू कि आप मास्क को वेयर कीजिए, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन कीजिए, आपके हाथों को सैनिटाइज करते रहिए टाइम टू टाइम। ओके, जब भी अगर आप बाहर जा रहे हैं किसी काम से, जब आप घर को आएँ तो अपने हो सके तो अपने ड्रेस को चेंज कीजिए, राइट। तो सारा कुछ अगर आप फॉलो करेंगे तो वी विल बी सेफ। ऐसा नहीं कि इस virus से हमेशा डरना चाहिए। ओके, तो आज सोशल मीडिया में अगर आपने देखा होगा कई सारे ऐसे भयानक वीडियोस दिखाए जा रहे हैं, कई सारे सोशल मीडिया में एक फेक न्यूज़ भी फैलाया जा रहा है। ओके, तो उसके देख को आप डरना मत। ओके, ऐसा कोई नहीं है कि हमेशा coronavirus यही करता है, ऐसा ही करता है, इतने सारे लोग मर रहे हैं। ओके, तो इस तरह से एक भयानक इमेज माइंड में फॉर्म करना, कई सारे लोग की जो डेथ्स है मैंने देखा है हमारे बैंगलोर में, शहर में ही कई सारे लोग जो है डर के कई सारे डेथ्स हो गए हैं। तो डरना नहीं है हमको इस वैक्स इस virus से, प्रिकॉशंस में रहिए, जो भी है वैक्सीनेशन लीजिए, राइट, जो भी virus है वो आएगा फिर चले जाएगा। ओके, बी बेरो। तो अकॉर्डिंग टू द एक्सपर्ट ये कहना है कि N four forty is indeed more powerful variant of coronavirus but nothing to worry about. तो इन लोगों का भी यही कहना है कि डरने की कोई बात नहीं है, आप प्रिकॉशंस ले सकते हैं। ओके, और जो डाटा अभी जो जितना भी इनके पास साइंटिस्ट के पास आया हुआ है, ये जो नया variant है वो जो नए वेरिएंट्स आए थे ना इससे पहले B dot one dot six one seven या फिर बी डॉट जो यूके का variant है, इसको भी जो है कई सारे इसमें म्यूटेशंस पाए गए हैं, राइट। तो चिंताजनक की कोई बात नहीं है। और जून में लास्ट ईयर में एक, एक और यू नो variant आया था D six one four G substitution, तो इसका भी एक प्रोडोमिनेंट स्ट्रेन इसमें पाया गया है। Okay, so several new variants were identified across the globe apart from this. अगर आप देखा होगा तो this is not the first time कि इस तरह से हम लोगों के ने variant देखा है। इसके अलावा भी मैंने स्टार्टिंग स्लाइड में भी आपको बता दिया था ब्राज़ील का, साउथ अफ्रीका का, इसके अलावा भी कई वेरिएंट्स हम लोगों ने देखा हुआ है। और next apart from Andhra Pradesh, Visakhapatnam, Kurnool district के अलावा इसका री infection केस दिल्ली में भी पाया गया था दोस्तों। ओके, N440K का जो री infection केस है वो दिल्ली में भी पाया गया था। और अनदर म्यूटेशन जब हुआ था वी नाइन डबल वन, ये नया नया अभी रिसेंटली म्यूटेशन आया है जो सतारा district, जो महाराष्ट्र में है सतारा district, वहाँ पे इसको पाया गया था। ओके, तो अभी हमारे पास इसकी कोई साइंटिफिक रेफरेंसेस नहीं है और हमारे पास कोई साइंटिफिक डाटा नहीं है। अगर कोई डेवलपमेंट होता है वी नाइन नाइन आई के पर तो मैं जो है इसके पर video लेकर आऊँगा। Okay, V nine double one I, sorry V nine nine N नहीं, okay, V nine double one I, this is also one of the new variant जो कि अभी सतारा district में इसको पाया गया है रिसेंटली, आज दो एक दिन पहले की न्यूज़ थी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। म्यूटेशन का मतलब क्या है मैं थोड़ा आपको बेसिक्स बता देता हूँ, क्योंकि कई बार आपने सुना होगा म्यूटेशन, म्यूटेटेड virus, ओके, COVID-19 variant, ये सारा कुछ आपको म्यूटेशन शुरुआत होती है। देखिए mutation is nothing but genetic material जो रहता है ना, उसमें चेंजेस होना। कोई भी सेल ले लीजिए आप, आपके बॉडी का सेल ले लीजिए या कोई भी ऑर्गेनिजम्स का सेल ले लीजिए, वहाँ पे अगर कोई जेनेटिक मटेरियल को चेंजेस कर रहा है, या आप नेचुरली कीजिए या फिर आर्टिफिशियली कीजिए, जो भी जो भी अगर आप चेंजेस करेंगे उसको हम म्यूटेशन करते हैं। ओके, म्यूटेशन कहते हैं। जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म virus है या ह्यूमन बीइंग ले लीजिए, जनरल डेफिनेशन मैं बता रहा हूँ आपको। ओके, यहाँ पे अगर बात करें coronavirus की तो बेसिकली virus के अंदर आपको जेनेटिक मटेरियल चेंज हो रहा है, इसीलिए हम वहाँ पे म्यूटेशन कह रहे हैं। अगर ह्यूमन बॉडी में अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं उसको भी हम म्यूटेशन कह सकते हैं, राइट। तो जीनोम ऑफ ऑर्गेनिजम्स क्या होता है, उसके अंदर आपको डीएनए रहता है और आरएनए रहता है। तो इसीलिए म्यूटेशंस आपको टू टाइप्स के रहते हैं दोस्तों, एक आरएनए म्यूटेशन रहता है और डीएनए म्यूटेशन रहता है। जब आप डीएनए के जो कॉपीज में अगर कोई रैंडम एरर आ जाए, ओके, अगर अननोइंगली जो है अपने आप को जो डेवलप करना शुरू कर दे सेल, तो उसको हम कहते हैं डीएनए म्यूटेशंस। ओके, अगर सेल जो है रेप्लिकेट करता है अंदर बॉडी के अंदर, तो वहाँ पे कुछ रैंडम एरर्स आ जाए और कुछ नया वेरिएंट घुस जाए हमारे डीएनए के अंदर, एक एक फॉरेन पार्टिकल अगर आप ऐसा नॉर्मल मास लैंग्वेज अगर आप देखें, कोई फॉरेन पार्टिकल अगर घुस जाए डीएनए में तो हम उसको डीएनए म्यूटेशन कहते हैं। Okay, but uh, anyhow, but while the errors in the DNA virus genome can be corrected, okay, by error correcting function of the cells, okay, whereas the RNA virus की अगर बात करें तो इसमें कई सारे मोर जेनेटिक चेंजेस होते हैं। ओके, तो इसमें क्या होता है, हमारे पास कोई ऐसे एंजाइम्स नहीं है ताकि हम आरएनए एरर्स को करेक्ट कर पाएँ। अगर डीएनए में कोई म्यूटेट होता है तो we can use this error correcting functions of cells ताकि हम उसको uh, वापस से फिर नॉर्मल स्टेज पर लेकर आएँ। बट अगर आरएनए में एरर होता है, we don't have any no enzyme cells in our, you know, no enzymes in our cells to correct this RNA error. So इसीलिए ये जो coronavirus है वो आरएनए virus माना जाता है। तो चैलेंजेस ऑफ डबल वेरिएंट की बात करें, सो अभी जो स्पाइक प्रोटीन में जो कई सारे चेंजेस किए गए हैं, तो इसकी वजह से क्या है, हमारे इम्यून सिस्टम से वो लोग बच रहे हैं। जो भी वेरिएंट्स है, स्पेसिफिकली अगर बात करें N440 की, और कई सारे ऐसे वेरिएंट्स एक्सपर्ट्स का कहना है कि वो इम्यून सिस्टम्स को ही क्रॉस कर दे रहे हैं। ओके, और ऐसा अपने आप को इस तरह से हाइड कर रहे हैं कि इम्यून सिस्टम्स को पता ही नहीं चल रहा है कि हमारे बॉडी में virus है या नहीं है। तो इस तरह से अपने स्पाइक प्रोटीन्स को ये लोग चेंज कर रहे हैं। ये one of the most important challenge आज साइंटिस्ट और रिसर्चर्स फेस कर रहे हैं कि किस तरह से वैक्सीन्स को डेवलप किया जाए। अगर इम्यून सिस्टम रिस्पॉन्ड करे तभी तो हम कुछ आइडिया कर सकते हैं ना कि किस तरह से हम डेवलप कर सकें। अगर वो इम्यून सिस्टम से ही हाइड हो जाए तो वहाँ पे हमको कोई रास्ता नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट, प्रेजेंस ऑफ वीओसी और सस्पेक्टेड वीओसी जो पाया गया है वो ऑटोमेटिकली जो है अपने आप को दिन ब दिन बदलता जा रहा है। ओके, तो इसकी वजह से क्या है, पहली बात infection रेट बढ़ रहा है और दूसरी बात उनका जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो कम हो रहा है, इसकी वजह से डिसीजेस रैपिडली स्प्रेड हो रहे हैं। और तीसरा जो मेन इंपॉर्टेंट थिंग है वो वैक्सीन की एफिशिएंसी के ऊपर कई सारे सवाल उठाए जा रहे हैं दोस्तों। ओके, जो वैक्सीन का जो एफिशिएंसी है, क्या हमारे जो कोवैक्सीन और कोविशील्ड इस तरह के virus के साथ लड़ पाएंगे? एनी how ICMR ने, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि कोवैक्सीन ने कई सारे म्यूटेटेड वायरसेस को न्यूट्रलाइज कर चुका है। बट दिन ब दिन ऐसे नए सारे केसेस आना, नए नए सारे वेरिएंट्स आना, क्या जो भी जो कि फिफ्टीन टाइम्स मोर इन्फेक्शन है और आगे चलकर न जाने क्या होगा और कितने टाइम्स इन्फेक्शन आएगा, तो क्या उसके साथ जो है वैक्सीन कोप अप कर पाएगा, क्या वैक्सीन की जो एफिशिएंसी उसको you know ऐसे ही बनी रहेगी नाइन्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट या फिर उसकी कम हो जाएगी, ये देखना this is also one of the most important challenge. और किस तरह से हम इसको you know change कर सकते हैं ताकि इस वेरिएंट्स को भी हम लड़ पाएँ। तो सोल्यूशन अभी फिल वक्त यही है दोस्तों कि आप जो है प्रॉपरली सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें और ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग की जाए, राइट, और क्लोज कॉन्टैक्ट जो है उनको ट्रैक, एक ट्रैकिंग मैकेनिज्म रखा जाए। जिस तरह से हम कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करते आ रहे थे दो हज़ार बीस में जब uh, इस virus को पाया गया था, तो अब हम लोगों ने कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग का मैकेनिज्म स्टार्ट किया गया था, राइट। तो इसी तरह मैकेनिज्म यहाँ भी एक कंटिन्यू किया जाए और नेशनल ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल हो सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को कि किस तरह से अगर अपने स्टेट्स में, अपने यूनियन टेरिटरीज में इस तरह से वायरसेस अगर इवॉल्व होते हैं तो उसको किस तरह से टैकल कर पाए। तो this are the few solutions, but basically अगर आप अपने आप को बचाना चाह रहे हैं इस कई सारे वेरिएंट से, तो आप हमेशा जितना हो सके उतना जो है घर में रहिए, मास्क को वेयर कीजिए, ज़रूरत के वक्त ही बाहर निकलिए दोस्तों। Okay, so this is about today's lecture दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक मैसेज भी मैंने देने की कोशिश की है आज आपको। तो चलिए फिर मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर के साथ कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।